नमसकार, मैं कुएर प्राणजल सिंभ आपका परख परख स्वागत करता हूं परख एक ऐसा यूटूब चौपाल है जहांपर समाज बिग्ञान के साहितेयों पर बिचार भीमर्ष बिसलिसन्ट किया जाता है परक न केवल समाज बिग्यान के साहित्यों से जुड़े हुए सोधार्थियों को लाभानुईत करता है बलकि गैर समाज बिग्यान के सोधार्थियों को भी समाज बिग्यान के साहित्यों से परिचे कराता है आज इसी चौपाल पर हम कानून, प्रतिबंध और अपनोंसी तराज्जी का त्रिभुच खिचने का प्रयास करेंगे इस गुफ्टगू में हमारे साथ यूँआ इतिहासकार नरेंदर सुक्ल जो वर्तमान में नहरू मेमोरियल म्यूजियम लाइब्रेरी के सोद एम प्रकासन विभाग के प्रमुख्र पत पर आसीन है संस्थागत परिचे के इतर नरेंदर शुकल उन इतिहास कारों में भी हैं जिनकी सैली साहितिक और प्रमार पक्के हैं आपको अपनी किताब ब्रिटिस राज और अभिवेक्ति की स्वतनता के लिए राजभासा पूरसकार से सम्मानित किया गया है इसी गुफ्तगूं के प्रारम में हम नरेंदर जी का स्वागत करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद प्राजल जी नरेंदर जी का सोध का मौलिक जो दाइरा है वो प्रतिबंध प्रतिबंधित साहित्यों अपनमेसित राज्य जो एक मूल रूप से आधुनिक भारत के इतिहास के लंबे दोर से जुड़ता है जाकर के इसी जुड़ाओ के साथ मैं नरेंदर जी से जो पहला सवाल करना चाहता हूँ वो यह है कि आप पेसे से इतिहास कार हैं और एक लेखक और किताब का दाइरा लेखक लेख और किताब का दाइरा आधुनिक भारत के इतिहास के बड़े हिस्से से जुड़ता है ऐसे में एक इतिहासकार के लिए साहितिक थाह लेना कितना आवस्यक है और साहितिका इतिहास के साथ किस प्रकार का रिस्ता है बहुत बहुत धन्यवाद प्राणजल जी परक के इस चौपाल में मुझे बुलानी के लिए और अपनी बात रखनी के लिए आउसर देनी के लिए अउपनवेशिक सक्ति ने उपनवेशिक मानस को लगातार बनाए रखनी के लिए दो प्रमुक काम किये एक तो भारत में सदियों से चली आ रही जो संघष्ष था उस संघष्ष के कारण भारतिय सब्फेता और संस्कृति में एक तरह का आत्म विस्मरण पर पसर रहा था और दूसरा जो सबसे महत्वपूर कारे किया कि भारतिय सारजोनीन चेतना में एक तरह की कृत्रम स्मृति पैदा करने का काम किया इसी लिए आप पूरे 18 और 19 वी शताबदी में आप देखेंगे कि सबसे पहला प्रहार उपनविशिक सत्य का शक्ति का भारतिय साहित्य और संस्कृत्य से जुड़े हुए तमाम तरह के जो साहित्य हैं उन पर होता है यह साहित्य ही है जो सबसे पहले समाज की चेतना को पुंजी भूत रूप में सामने लाकर रखता है चाहे यह राम का समय हो जिसमें रामायड चाहे वो कौटिली का समय है जिसमें अर्थशास्त चाहे वो कल्णड का समय हो जिसमें राज तरंगडी और चाहे वो कबीर का समय हो चाहे वो तुलसी का समय हो और चाहे आधुनिक और पनवेशिक शक्ति का समय हो सबसे पहले वह साहित्ती ही है जो अपने समय और समाज की विचार को उपर ले करके आता है और समाज के सामने रखने का काम करता है यह अकारण नहीं है कि आपनवेशिक शक्ति की चालों को बाहर लाने का काम भारती ये भाषा साहित्ते के साथ शुरू होता है 1860 में जब भारतेंदू हरिश्चंद्र के कह रहे हैं कि हिंदी नए चाल में ढली तो ये हिंदी नए चाल में केवल भाशाई धंग से नए ढली हिंदी नए चाल में कंटेंट के लिहास से भी ढली और वह कंटेंट क्या है वो है निज भाशा उन्नति है सब उन्नतिको मूल और ये वही भाशा है वही साहित्न है जो ये कह रहा है कि भारत में आपनवेशिक राजसे सभी तरह के सुख हो सकते हैं लेकिन भारत का समस्त धन और वैभो विदेश चला जा रहा है सबसे बड़ा दुख यही है और यही साहित्य है जो बार-बार पुकार के कह रहा है कि हाँ हाँ भारत दुर्दशा देखी न जाए लेकिन एक दिहास के तौर पर हिंदी साहित्य या किसी भी तरह के उस समय के भारती भाषा साहित्य को की मुख्यधारा के साहित्य के अतिरिक्त तमाम ऐसी चीजे हैं जो साहित्य के अंतरगत रखी जानी चाहिए और विशलेशित की जानी चाहिए उदारन के तौर पर उस समय भारती ये भाषाओं में के पत्रों में छप रहे लेखों को इसमें शामिल किया जाना चाहिए इस साहित में उस समय की पत्रिकाओं में लिखे लेखों को शामिल किया जाना चाहिए विशेश कर 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाने की परिस्तितियों में उस समय भाशा और साहित्य में अखबारों में और प्रेस से निकलने वाली जो सामगरी है उन सब साहित्य का विशलेशन एक साथ किया जाना चाहिए और जब मैं उस समय के साहित्य से ले करके 1947 के तमाम साहित्य को एक जो मुख्यधारा में साहित्य चल रहा है जो क्लासिकल तरीके से हिंदी साहित्य के इतिहास में आता है और एक वह साहित्य है जो प्रतिबंधित हो गया है आपनिवेशिक राजी की टेनी नजर के कारण वो समाज की मुख्यधारा में शामिल होने से ही वंचित हो गया है ऐसा वह साहित्य किसके द्वारा लिखा जा रहा है और उसमें क्या लिखा जा रहा है ये देखने समझने की जरूरत है और उससे आउपनवेशिक मानस को और ठीक ठंग से समझा जा सकता है केवल यहीं नहीं जो मुख्यधारा में शामिल साहित्यकार हैं वो साहित्य और उसके प्रकाशन को लेकर किस तरह की समझ रखते हैं और उससे आउपनवेशिक सामराज ये किस तरह से उन पर एक्ट करेगा इसको समझते हुए वो अपना काम आगे बढ़ा रहे हैं और दूसरी तरफ ऐसा तमाम साहित्य है जो जानता है कि यह साहित्य प्रकाशित होने के बाद सामराज ये उन पर कहर की तरह तूटेगा उनका प्रेस जब्त हो जाएगा उन पर खुद मुकदमा चलेगा उनको जेल हो सकता है इसके बावजूद वो नकेवल एक बार बलकी बार बार साहित्य प्रकाशित करता है और जन जागरण भारत के स्वर के जागरण की का प्रियास करता है हम एक उधारन देखते हैं महावीर प्रसाद दिवेदी अपने समय में 1910 से 1920 के बीच में की एक घटना है उस समय मिल के एक निबंध on liberty का अनुवाद करना चाहते हैं यह अनुवाद दो खंडों में किया जाता है पहला खंड इसका मद्य प्रदेश से प्रकाशित किया जाता है और दूसरा खंड वो चाहते हैं कि संयुक्त प्रांत से चप जाए और वो इसके लिए जो प्रक्रिया अपनाते हैं वो सरकार के पास एक पत्र भेजते हैं कि इसको सरकार की स्विक्रति सहित अनुमोजित करके प्रकाशित किया जा सके और इस पर लगातार प्रशासन अपने ढंग से विचार करता है जो ओन लिबर्टी का केस है ये कई तरह से समझे जाने की जरूरत है कि उस समय वह भाशा साहित वह लिट्रेचर जिसे पश्चिमी समाज में एक बड़ी क्लासिक कृती के तौर पर माना जाता है और वह पश्चिमी समाज को अपनी अव्यक्त की सुतंतरता दिलाने में एक प्रमुख रोल अदा करती है और वही साहित जब भारतिय भाशा में निकल कर आने का प्रयास लाने का प्रयास किया जाता है तो उस पर वही पश्चिमी समाज जब एक राश्टर के रूप में विचार करता है और अपने उपनिवेश में या देखने के कोशिश करता है कि क्या किया जाए तब उसकी विचार दूसरे होते हैं अपनी पुस्तक भागी कलमे में मैंने इस विशे में राजकी अभिलेखागार लखनव से जो पत्रावली मीरी उससे मैंने विचार व्यक्त किया है और पत्रावलियों में प्रशासन क्या सोचता है इसके बारे में लिखा है मैं आपको संयुक्त प्रांत सरकार ने इसके हिंदी अनुवाद पर वर्नाकुलर विभाग का सुपरिटेंडेंट रजा हुसैन क्या कहते हैं वो मैं सुनाता हूँ अनुवादक के अनुसार यह पुस्तक मिल की लिबर्टी की विश्वस्निये हिंदी अनुवाद है किन्तु मैं विनम्बता के साथ यह प्रश्न करना चाहता हूँ इस प्रकार की अंग्रेजी पुस्तक जिसे आपत्ती जनक श्रेडी में नहीं रखा जाता जब वह एक प्रबुद्ध विचारों वाले और सिध्धानतों को समझ सकने वाले व्यक्ति द्वारा पढ़ी जाती है तब कोई समस्या नहीं होते किन्तु जब यह इस देश के स्थानिय भाशी व्यक्तियों के द्वारा स्थानिय भाशा में पढ़ी जाएगी जिनके संबंद में या तैय रूप से नहीं कहा जा सकता कि वे मिल के निबंद जैसे आधुनिक विचारों को सुरक्षित रूप में हजम भी कर सकते हैं कहना मुश्किल है इस प्रकार की कृतियों को वरतमान इस्थितियों में प्रोथसाहित नहीं किया जा सकता चाहे वह अनुवादक इसे अपने उत्तरदाइत पर ही छापे यह वह उत्तर है जो सुप्रेटेंड रजा हुसेन आउपनिवेशिक प्रशासन की ओर से एक क्लासिक कृति पर जिसे मानिता प्राप्त है हिंदी में जब आ रही है उस पर अपना विचार रख रहा है कि वह उसे प्रकाशित होने देने के पक्ष में नहीं है इसके बावजूद की वो स्वयम भारती है इसी पत्रावली में जब संयुक्त प्रांत के मुक्ष सचिव जे डबलू हॉस और CID डिपार्टमेंट के बीच में बाचीत होती है तो CID की तरफ से जो बात कही जाती है वो बहुत महत्वपूर्ण है वो लिखता है कि वर्तमान परिप्रेक्ष में भारत में अगर यह क्लासिक कृती नहीं है तो इसका वितरन रोक देना चाहिए उस पर मुख सचिव लिखते हैं कि कृती का क्लासिक होना उसके भारत में निर्विवाद रूप से वितरन के लिए काफी नहीं है इस पूरे प्रकड़ में दो बात समझ में आते हैं इस पूरे प्रकड़ में यह देखने को मिलता है कि आपनिवेशिक प्रशासन जहां एक और तमाम ऐसे अधिकारों को जो अपने समाज के लिए बहतर समझता है वो भारती आपनिवेशिक समाज के लिए बहतर नहीं समझता है यहां तक कि वो यह वही नहीं समझता है कि देशी भारती ये लोग ऐसे विचारों को ठीक धंग से ग्रहन कर पाएंगे प्रकारांतर से देखें तो वो यह समझ रहे हैं कि अगर स्वतंतरता की बात भारती ये समझेंगे और जानेंगे तो वह भी ऐसी स्वतंतरता की मांग करेंगे और यह जन्जागरण अवपनिवेशिक सामराज्य के लिए ठीक नहीं होगा लेकिन जो दूसरी और प्रमुक बात ये है कि महावीर प्रसाद दिवेदी इस खंड को सरकार की अनूमति के साथ छापना चाहते हैं बलकि तमाम ऐसा साहित्य है जो बाद में वंचित साहित्य के रूप में प्रतिबंधित साहित्य के रूप में नजर आता है जो वो लोग छापते हैं जिनको पता है कि इसको प्रकाशित करने के बाद उनके उपर सामराज्य के टेड़ी नजर होगी उन्हें सजाएं हो सकती है एक और बहुत पूर्ण बात है साहित्य के विशे में वह यह कि यह जो तमाम साहित्य है जिसे मुख्यधारा में शामिल नहीं किया जाता है अगर इस तमाम साहित्य यह पूरा साहित्य उस समय की मुख्यधारा में शामिल होता और आम जन के समक्ष सामान रूप से आ पाता जैसे कि मुख्यधारा का साहित्य आया तो मैं ये विश्वास के साथ कहता हूँ कि उस समय की जो साहित्य का स्वर क्लासिकल साहित्य के इतिहास में देखता है वह सरुस्वर उससे अलग होता और हिंदी साहित्य का इतिहास जो आज मिलता है हमको उससे कहीं अलग दिखाई पड़ता तो एक इतिहास कार के तोर पर साहित्य का आवगाहन न केवल समाज में चलते हुए विचारों के पुझी भूत स्वरूप को सामने लाना है बलकि साहित्य अपने समय की पूर्व दृष्टी और पश्चाद दृष्टी दोनों ही एक साथ सामने रखता है इस कारण से वो इतिहास भी है और इतिहास की सामगरी भी है इस नाते से साहित्य का आवगाहन और साहित्य की निगाह से कुछ देखना और समझना किसी भी इतिहासकार या विचारक या लेखक के लिए बहुत महतुपूर्ण हो सकता है जैसा की नरेंद्र जी ने अपने लंबे बिसलेशन में ये बताया कि साहित्य सोयम में भी अपने आप में समाच का ही दरपण है और समाज की प्रतक्रियाओं को आगे रखता है और बाद में यही प्रतक्रियाएं इतिहास की नामचीन दर्ज तारीख बनने की कोशिस करती है और हलाकि मैंने अपने सुरुवात में भी ये कहा था कि नरेंद्र जी उन इतिहासकारों में हैं जिनकी सहली साहितिक और प्रमाडपक के हैं प्रमाडपक के कहने का आधार ही मेरा ये था कि नरेंद्र जी के बिसेस कामों का जो सबसे बड़ा स्रोथ है वो अर्काइब है वो राजकी अर्काईब और राश्टी अर्काईब या फिर मध्यप्रदेश पटना नरेंदर जी ने अपने सूथ के लिए तमाम अर्काईबों की मदद ली है ऐसे में नरेंट जी आजकल समाज बिग्यान में भी अर्काइब को लेकर के एक तरह तरह की बिचार और विमर्स होते रहते हैं ऐसे में एक सवाल मेरा उस पर ही है कि आपके काम में अर्काइब का प्रियोग सबसे ज़्यादा है क्या यह पध्धती के तोर पर आप उसको प्रियोग में ले रहे हैं या सिर्फ इतिहास की तारीक को एक पुक्ता सबूत के तोर पर दरसाने के लिए आज किस समाज बिज्यान में अरकाईब को पधती के तौर पर अगर प्रयोक किया जा तो किस प्रकार किया जा सकता है जब मैंने ये काम शुरू किया तो प्तिबंदिस सहीत पर जो उससमें काम आया था खासकर भारत में प्रतिबंदित साही तिपर वो जे गैरियर एन बेराल्ड का काम था जिसको आये भी बहुत समय हो गया था 1975-1976 में किसी समय वो किताब आई थी और मेरे पास एक खुला मैदान था एक ऐसे विशय का जिस पर भारत में किसी भारती ये द्वारा मूल सामगरी तरक जा करके और इस विशय को समझना और आगे बढ़ने का काम था मैं उस समय उत्तर प्रदेश में था और उत्तर प्रदेश का जो राजगी अभी लेखागार है वो इस विशय में बहुत महत्वपूर्ण है कि वहां सामगरी बहुत वेवस्तित धंग से ठीक धंग से रखी गई है हलांकि उसमें काम होना चाहिए और काम हो भी रहा है किन्तु फिर भी वहां सामगरी मिल जाती है केवल यही नहीं राश्ट्री अभी लेखागार नई दिल्ली में इससे सम्मंदित सामगरी थी इससे सम्मंदित सामगरी राश्ट्री अभी लेखागार पटना में थी पंजाब में है और भुपाल के आर्काईवस में है मूल प्रश्णी यह है कि कोई भी लेखक, साहित्यकार, समाज विज्ञानी, इतिहासकार आखिर अभी लेखागार में जाए ही क्यूँ तथ्य बहुत तथ्य दो तरह से होते हैं इसको यूँ समझें एक प्राकृतिक तथ्य हैं और एक एतिहासिक तथ्य है प्राकृतिक तथ्य वो होते हैं जिन पर समय और काल का बंधन नहीं होता है जैसे हाइड्रोजन के दो अणू और एक अणू ऑक्सीजन का मिला करके जल बन जाता है यह एक प्राकृतिक तथ्य है और चाहे 500 सल पहले या 500 साल बाद अगर हम चाहें तो इसको लैब में टेस्ट कर सकते हैं और तब भी जल ही बने कुछ तथ्य ऐसे तथ्य होते हैं जो एतिहासिक तथ्य हैं एतिहासिक तथ्य सद्यों समय और काल की सीमा में बधे होते अगर 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ था तो आजाद हुआ था और यह तथ्य समय और काल की सीमा में बधा हुआ है हम वापस जा करके उसको देख नहीं सकते हैं लेकिन उस समय के तमाम तत्थियों के को इकठा करके हम यह निश्चित कर सकते हैं कि हाँ 15 अगस 1947 को देश आजाद हुआ था इतिहास की पध्धति में इसी लिए अभिलेखागार बहुत महत्वपूर्ण होड़ता है किन्तो सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि इतिहास वास्तों में एक इतिहास और इतिहासकार एक प्रिज्म की तरह काम करता है जिसमें तथ्य इतिहासकार के मस्तिश्क में प्रवेश करते हैं और वहां से इतिहास निकलता है इसलिए जैसा प्रिज्म होगा वैसा ही इतिहास निकल करके आएगा और जैसा ही प्रिज्म होगा कई बार होता है कि जो रोश्नी आ रही है हम किन तथ्यों का संकन्ट कर रहे हैं तथ्य आरकाइव अभिलेखागार में भी तथ्य कुछ लोगों ने संकलित करके रखे हैं तो कई बार संभावना यह भी होती है कि जिन लोगों ने वह अविलेखागार तयार किया है वो अपनी मनशा के अनुसार अविलेखागार तयार किया है और जो इतिहासकार या समाजविज्ञानी अविलेखागार में जा रहा है वो अपनी मंशा के अनुसार तथ्यों का संकलन कर रहा है और उसके बाद फिर उसमें से कुछ नया विचारणा ले करके उसकी एनालिसिस करता है विच्छेशन करता है और इतिहास के रूप में उसे प्रस्तुत या समाजविज्ञान के किसी विधा के रूप में उसे प्रस्तुत करता है ऐसे में ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि अबिलेखागार की सामगरी को भी हम देव वाक्य नहीं मान लें या देव तथ्य नहीं मान लें ऐसा तथ्य नहीं मान लें कि उसके अत्रिक्त कोई चीज नहीं हो सकती है और इसी लिए हम अबिलेखागार और साहित जो मूल पत्रावलियां नहीं है इसके अलावा साहित है वहां भी जाते हैं मूल पत्रावलियों में जाते हैं प्राइवेट पेपर्स में जाते हैं और इन सब से निकाल करके एक उस समय की जो आतिहासिक तत्य है उसके इर्दगर्द क्या हो रहा है उसको समझने का और उसको पुना लिखने और समझने का और बाहर लाने का प्रयत्न करते हैं तो अभी लेखागार इस मायने में महतोपूर्ण होता है कि समय के किसी बिंदु पर जाकर इर्दगर कितनी चीजें हैं उसको वो प्रमाणित रूप में वो चीजें हमको मिल जाती हैं और इसकी सहायता से हम ये काम कर सकते हैं लेकिन इन सब में जरूरत इस बात की है कि हम जो भी तथ हैं उनका विचार पूरक इस्तेमाल करें अपना मस्तिश को खुला रखें और उसके बाद ही वो तथ हमारे लिए प्रमुक और काम के सावित होंगे यही नहीं कई बार खासकर प्रतिबंधित साहित्य के मामले में जो अभी लेखागार बने हैं वो कुछ तरह के कानूनों से इकठा होते हैं जैसे अठारा सो सरसथ में जब बुक और रेजिस्टेशन एक्ट आया तो उसी में धारा नौक और नौख दो धाराएं जोड़ी गए धारा नौक यह कहती थी कि भारत में भारतिये प्रेशों से जो कुछ भी प्रकाशित होगा उसकी एक प्रती सरकार को देनी थी और नौक खा में कहा गया कि सरकार एक वर्ष के भीतर जिन पुस्तकों को चाहेगी या जिन प्रकाशन को चाहेगी उसकी दो प्रती और मगा सकती है यह नौ देने पर पचास रुपए का जुर्माना भी था लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण धारा एक ग्यारा है जिसमें यह कहा जाता है कि सरकार समय समय पर नौक के तहट जो पुस्तके आ रही हैं उनको तो रद्दी में डालती रहेगी लेकिन नौखा के अंतरगत जो पुस्तके आ रही हैं उसमें से एक इंडिया ओफिस लाइबरेरी जाएगी और एक भारत राज्य सचियू के पास जाएगी यह वह पुस्तके थी जिनको कुछ समय में आवपनिवेशिक सामराज पढ़कर उनका विशलेशन करके यह समझता था कि यह भारतिय जन जागरण के लिहाज से यह भारतिय समाजिक प्रशनों को उठाने वाली अत्वा और पनिवेशिक प्रशासन के चर्तर को खोलने वाली पुस्तके हैं या क्रांतिकारी कारियों के लिहाज से सुवक जागरण के लायक ये पुस्तके हैं उन पुस्तकों को विशेश रूप से इनके अंदगरत लिया जाता था और इन में से इसके दौरान जो चीज बनी वो वास्तों में प्रतिबंधित साहित्य का अभिलेखागार है जो इंडिय लाइबरेरी कॉलकाता में भी है तो इस तरह से एक अभिलेखागार बनता है जो बना तो सामराज्य की अवश्यक्ता के लिए था लेकिन आज हम उसी सामराज्य के उसी आउपन विश्यक मानसिक्ता के चरित्र को खोलने के लिए हम उपियोग में ला रहे हैं अलाकि जो मैं अगला सवाल करने वाला था वो सवाल को जो है नरिंद्र जी ने उसी सवाल की इर्दगिर्द अपनी बात को रखते समय रख दिया है ये बिल्कुल सही बात है कि आर्काइब जो है स्टेट की सवरेनिटी का एक अपना स्रोत होता है और अपने विश्यक राज ने अपने आपको अस्थापित करने के लिए आर्काइब को एक महत्पूर्ण भूमिका में रखा जिस पर बरनाट कोहें ने भी एक लंबा लेख लिखा लेकिन मैं फिर उसी अभी मैं इसी बात पर ही रहता हूँ प्रतिविंधित साहित्यों को जो बरकाइब में जमा किया जा रहा था तो उसमें ऐसी कौन सी आवाजें नहीं थी जो अपने राज्ज को इस तरह का इस्टिप लेने के लिए मजबूर करती थी या इस तरह के कानून को बनाने के लिए प्रेवित करती थी कि हम उसे प्रतिबंधित करते हैं प्रांजल जी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रशन है क्योंकि यह वह प्रशन है जो प्रतिबंधित साहित्य को लिखने वाली प्रतिबंधित साहित्य को बाहर लाने वाली ऐसा साहित्य जो जन जागरण कर सकता है जिनको आउपनिवेशिक प्रशासन लगातार रोकने की दबाने की कोशिश कर रहा है ऐसा साहित कौन लोग लेके आ रहे हैं उनको पहचानने वाला यह प्रशन है अगर 1878 से 1890 के पीच जो प्रकाशन हुए हैं और उस समय भारतिय भाषा प्रेस और जो अंग्रेजी प्रेस है इन दोनों के बीच में अगर जो तनातनी है जो तनाव है उसको अगर हम ध्यान से देखें जिसमें एक पूरा बड़ा प्रेस खास कर वो अंग्रेजी प्रेस है जो आपनिविशिक प्रशासन के साथ है और धेर सारा भारतिय भाशाई प्रेस जो भारतिय समाजिक प्रशनों को बाहर निकाल रहा है और अपनिविशिक चरित्र को खोलने की कोशिश कर रहा है वो कौन लोग है अगर हम उनको समझ जाए तो सायद इस प्रश्ण को समझ सकेंगे साथ ही यह हम समझने की कोशिश करते हैं इस प्रश्ण के साथ कि आखिर जब यह धारा शुरू ही प्रेस की ऐसा स्वश्ण हुआ जो अपनिविशिक प्रशाजन को प्रसंद नहीं था तो उनकी प्रतिकरिया क्या थी मैंने अपनी पुस्तक अपनिवेश अव्यक्ति और प्रतिबंध में 1878 से लेकर 1890 के बीच संयुक्त प्रांत में किस तरह से प्रकाशन हो रहा है मैंने यह पाया कि जैसे जैसे ऐसे वाइस्तराय का काल आ रहा है जो प्रकाशनों को लेकर के थोड़ा नरम है एका एक प्रकाशन की संख्या बढ़ जा रही है और ऐसे वाइस्तराय का काल आ रहा है जो प्रकाशनों को लेकर ठीक रवया नहीं रखते हैं खासकर भारती ये भाशा के प्रकाशनों को तो प्रकाशनों की संख्या कम हो रही है मैंने यह भी देखा कि अगर वाइस्तराय नरम रुख रखता है लेकिन उसके साथ व्यक्तिगत अस्तर पर समस्याएं चल रही हैं प्रकाशनों उस समय भी प्रकाशन कम हो रहा है और जब वह ठीक स्थिती में है तो प्रकाशन बढ़ रहा है और इस जब प्रकाशन बढ़ रहा है तो प्रशासनिक रिपोर्टें और प्रशासन इन प्रकाशनों के बढ़ने पर क्या प्रतिकिया अपना रही है ये 1888 और 1889 में जिस तरह से प्रकाशन बढ़ा है 1878 से लगातर दो गुना तीन गुना होता जा रहा है उस पर प्रशन पूछा जा रहा है आखिर ये प्रकाशन क्यों बढ़ रहे हैं और ये वही प्रकाशन जिससे प्रशाजन चिंतित है 1888 में जब 1300 से अधिक संयुत प्रांत में प्रकाशन होते हैं तो प्रकाशन विभाग से ये प्रशन पूछा जाता है आखिर ये प्रकाशन क्यों बढ़ रहे हैं तो ये जवाब देता है कि प्रकाशन इसलिए बढ़ रहे हैं प्रशासन जिस भी कारण से बढ़ रहे हो भले ही इनका स्वर कैसा भी हो लेकिन वो इस लायक नहीं है कि उसको पढ़ा जा सके पहले तो पहली इस प्रतिक्रिया में वो उसको रिजेक्ट करने की कोशिश करता है लेकिन 1889 में जब यही प्रकाशन 1300 से बढ़ कर 1500 होता है तो फिर से प्रशासन पूछता है आखिर बढ़ने का रविया क्या है क्यों बढ़ रहा है तो फिर से उत्तर आता है कि संभावता पढ़े लिखे लोगों में बेरोजगारी बढ़ रही है और उन्होंने कलम उठा लिए अब जड़ा इन दोनों को जोड़ करके देखिए प्रशासन किस तरह से खीज रहा है नए तरह के प्रकाशनों के बाहर आने से तो ये जो प्रकाशन आ रहा है और समाज के बारे में चिंता जाहिर की जा रहा है और पनविशिक प्रशासन के चरित्र के बारे में चिंता जाहिर किया जा रहा है तो ये वास्तों में आपनविशिक प्रशासन यहां से सोचना शुरू करता है कि नहीं अब इसको रोकने की आवश्यक्ता है और 1897 में जिस तरह से रेंड और आयस्ट की हत्या के बाद तिलप पर यहा रोप लगाया जाता है कि उनके केसरी में लिखे हुए लेखों के कारण यह रेंड और आयस्ट की हत्या हुई है और इसी के ठीक साथ भारत का भारती ये प्रेस का एक बड़ा वर्ग तिलप के साथ हा जाता है और वह वर्ग प्रेस का जो अवपनिवेशिक प्रशासन के साथ रहता है वो पूरी तरह से उनके साथ हो जाता है भारत में भारत की अभिव्यक्तिकी स्वतंतरता प्रेस की आजादी के लिए जो संगर्ष चल रहा था वो और भारत की स्वतंतरता का जो संगर्ष चल रहा था वो वो इस प्रश्ण के साथ आकर जुड़ जाते हैं और ये वो जगह होती है जिससे आगे भारत में अभिव्यक्तिकी स्वतंतरता की लड़ाई और भारत की स्वतंतरता का संगर्ष एकमेक हो जाते हैं और ये लगतार आगे चलती है और ये तमाम आवाजें अब सुतंतरता संगर्ष के साथ जुड़ जाती है और ठीक इसी समय उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद से निकलने वाले एक पत्र जामी उलूम और उसके संपादक सुफी अंबा प्रसाद पर उतनी ही सजा होती है धारा 124-1 के अंतरगत जितनी तिलक को होती है और ठीक इसी वक्त जो चाफेकर कलब चाफेकर बंदूओं के मारे जाने के बाद चाफेकर कलब का क्या हुआ ये लोगों को पता नहीं है लेकिन चाफेकर कलब के तमाम सदस से इस घटना के बाद देश के बिभिन भागों में बिखर गए और उनमें से कुछ लोग आते हैं बनारस और कालिदास नाम का अख़बार चलाते हैं कृष्ण जी आप जी गुरु जी नाम के व्यक्ति अगर कर लावते कनेरी वर्मन जी ये सब लोग इकठा होते हैं बनारस में और कालिदास नाम का अख़बार चलाते हैं यह समय है 1900 यह युग संदी है नई सदी में आने की और यह घटना जिसमें तीन महीने के अंतर गथी कालिदास को प्रतिबंदित कर दिया जाता है कालिदास पर रोक लगा दी जाती है उसके प्रेस को जब्त कर लिया जाता है संपादकों को तीन-तीन महीने की सजा दे दी जाती है लेकिन चो स्वर था कालिदास का वो यह दिखाता है कि आगे आने वाले समय में भारतिये प्र इसे एक एक करके लगातार अकबार पूरे देश भर में निकलते हैं और उनसे निकलने वाला साहित जन जागरण में भागीदार होता है। कुछ चोटे चोटे लोगों का चोटे चोटे ग्रुप्स में या संस्थाओं दोरा या पत्रिकाओं दोरा या लोगों दोरा जो कुछ भी लिखा जा रहा है उसको मैंने सूत्र बद्द किया है। कि विज्यांग को पाएंगे उस पुस्तक में आप देखेंगे तो तमाम आगे चलने वाली आगे राहुल संक्रत्यायन की क्या करें तक ऐसे तमाम लोग हैं और इसमें हर तरह के लोग हैं। वो साहितेकार भी हैं, वो वणिक वर्ग से भी हैं, वो सामान लेखक हैं, वो पत्रकार हैं, वो नौकरी पेशा लोग हैं। तो ऐसे तमाम तरह के लोग हैं, जो भारतिय समाज, भारतिय स्वतंतरता के प्रती चिंतित हैं, और पनवेशिक शक्ति के दमन के प्रती चिंतित हैं, और उससे बाहर आना चाहते हैं। तो ऐसी तमाम, मतलब इसमें जो लोग हैं, वो हर तरह के श्रिणी, हर तरह के वर्ग के लोग हैं, जो लगातार अपनी बात लोगों के बीच में ले आ रहे हैं, और उनके द्वारा जो जन जागरण पैदा हो रहा है, वो भारतिय स्वतंतरता आंदोलन की मूल शक्ति बन और साहित पर अपनवेसित राज की प्रक्रिया और नरेंदर जी की अपनी किताब बागी कलम से जिस तरह के एक्जामपल उदारनों को देर करके नरेंदर जी ने अपनी बात कही है, एक बड़ी दिल्चस्प बात इनों ने कहा कि, अपनवेसित राज पहा की, यह हैं लिख रहे हैं. साथ ये अभी भी मुझे लगता है निरंतर चल रहा है कि बेरोजगार कहीं ऐसा तो नहीं जादा लिख रहा है मेरा इसारा सोधारतियों पर है जो लोग पि-स-T कर रहे हैं. दूसरी भात जो आपने कहा कि बागी कलम का जिक्र नरेंजी कर रहे हैं नरेंजी कि ये प्रारंभी किताबों में से है और जिसमें उन्होंने बता खुदी बताया कि मैंने उसमें तमाम उन आवाजों को एक साथ रखने की कोशिस की राहुल संस करते हैं उन लोगों में से थे जो मातहत समाज और क्रि आलही में आने वाली आपकी किताब ने एक लार्जर फ्रेम में जोडते हुए उसे अभिवेक्ति की सोतंतरता से जोड दिया है जो वानी प्रकासिन से आपकी किताब है इस किताब में आपने समय सीमा को 1907 से 1935 तक रखा है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये दोर जो है अपने आप में साहितिक दुनिया और अपने वेसित दुनिया का सबसे नायाब दौर भी था और इसमें बहुत उठा पठक भी थी तो इन दस्कों के बीच अविक्तिकी सुतंत्ता को लेकर ऐसी कौन सी बेचैनी थी जिसकी वजह से साहितियों को प्रतिबंधित ही करना अपने में सित्र राजी के लिए सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता था कुछ हुदारणों के साथ इस बात को और विस्तार से बताईए कि ये अविक्तिकी सुतंत्ता का ही अविक्तिकी सुतंत्ता से किस परतरह से जाकर के ये जुटता है वास्तों में बंग बंग और सुदेशी आंदोलन के बाद जो भारत में जन जागरण हो रहा था और उस जन जागरण के साथ खास कर महराश्र में और बंगाल में जिस तरह से क्रांतिकारी शक्तियों का उभार हुआ था वो सरकार और उपनिवेशिक प्रशासन के लिए चिंता की बाद थे साथ ही एक और केंद्र क्रांतिकारी तोर पर डेवलप हो रहा था और वो था पंजाब पंजाब में सरदार अजीद सिंग लगातार क्रांतिकारी शक्तियों सीक्रेट सोसाइटीज को इकठा करने उनको बनाने और ऐसा लेखन करने जिससे जन जागरण हो उसके लिए प्रयास कर रहे थे पंजाब में एक अधिकारी इबिस्टन लिखता है कि जो जहर बंगाल से आ रहा है वह अब पंजाबी नव्यूकों को भी प्रभावित कर रहे है ये जिस जहर की बात कर रहा है वो वही जहर है उसकी दृष्टी में जो करांतिकारी पत्रों से महाराश्र और बंगाल के जरिये पंजाब में पहुँच रहा है और ये वही 1978 का समय है जिसमें सरदार अजीत सिंग अपने साथियों को लेकर पंजाब और उत्तर प्रदेश में क्योंकि महाराश्र और बंगाल तो करांतिके केंदर बन चुके थे लेकिन उनका सहयोग और पूरी तरह से शक्ति तब तक निर्मार नहीं हो सकती थी जब तक की उत्तर भारत के खेत्र में ऐसे शक्ति केंदरों का निर्मार नहीं हो जाए और इस बात के लिए चिंतित थे सरदार अजीत सिंग मेरी इस बात को उनकी इस योजना से भी बल मिलता है कि उन्होंने केवल पंजाब में ही नहीं अगबार शुरू किये उन्होंने अपने सातियों शांती नारायन और सुफी अंबा प्रसाद आधी को उत्तर प्रदेश में इलाहबाद में भेजा और स्वराज जैसा पत्त्र शुरू किया जिससे उत्तर भारत में संपूर्ण उत्तर भारत में क्रांति की लौ जलाई जा सके यह जो 1907 से 1935 का दौर है यह भारतिय स्वतंत्रता संघर्ष का चरम शिखर है इसमें केवल प्रतिबंधित कर देना ही एक अंतिम अस्तर के तौर पर आपनिविशिक प्रशासन ने इस साहित्य के प्रती जो उसका रवया था वो नहीं निकाला तमाम तरीके उसने विक्सित किये जिससे की ऐसे साहित्य को रोका जा सके और इन तरीकों में राज सहायता और काली सूची भी मत्तु पूर्ण थी जब आप अभिलेखागार के पत्रों में आप पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि प्रशासनिक हलकों में इस बात की चिंता है कि जिस पत्र को या जिस साहित्य को हम प्रतिबंधित कर दे रहे हैं उसकी मांग एका एक बहुत तेज बढ़ जा रही है और वो चोरी छुपे लगातार पूरे देश में एका एक कई भाशाओं में अनूदित हो करके बहने लगी है और जो हम रोकना चाह रहे हैं उससे ज़्यादा उससे नुकसान हो रहा है इसलिए सरकार इस बात में चिंतित थी कि कौन सी सामगरी को प्रतिबंधित किया जाए और कौन सी सामगरी को इगनोर किया जाए तो तमाम ऐसी सामगरी थी जिसे भरसक वो इगनोर करने के कोशिश कर रहे थे तो ये जो सामगरी थी इसको रोकने के लिए तो वो कानून दर कानून ला रहे थे 1908 में इंसाइटमेंट टू अफेंस एक्ट निउस पेपर के लिए ले आया 1910 में भारशासन अधिनियम लाकर के एक एक्ट लाकर के प्रतिबंधित करने के शुरू किया डिफेंस इंडिया रूल लेकर के आये और जब 1910 का एक्ट खतम हुआ तो 1921 में एक्ट खतम किया लेकिन 99 ए जोड़ करके सभी तरह के राजद्रोही प्रकाशनों पर प्रतिबंध के लिए एक खिड़की तब भी खोले रहे और यही नहीं वो यह जान गए थे कि जैसे ही हम किसी प्रकाशन को प्रतिबंध करके किसी व्यक्ति पर मुकद्मा चलाते हैं एक आ एक वो नेशनल हीरो में तबदील हो जाता है तो आइकंस का निर्माड कम से कम हो इसके लिए आपनवेशिक राजनीती लगातार प्रयास कर रहे थे तो वह साहित जो हिंसा से जुड़ा हुआ था उसको तो वो लगातार प्रतिबंधित कर रहे थे ऐसे लोगों को लगातार जेल में डाल रहे थे लेकिन वह साहित जो उनको लगता था अभी फिलहाल इसको प्रतिबंधित नहीं करना चाहिए उस पर वो दूसरा रविया अपना रहे थे उनको किसी ने किसी तरक नीचे के लेवल पर डरा धमका करके उसको रोकने के कोशश कर रहे थे ऐसे अखबारों को लगातार वो लालच दे रहे थे खासकर विग्यापनों का जिससे की जो समाचार वह नहीं चाहते हैं उनको वह न चाहपें 1878 में ही अमरित बाजार पत्रिका के संपादक शिशुर कुमार घोष को लिटन ने ये ओफर किया कि हम आपको विग्यापन देंगे लेकिन आप वही चाहपें जो हम चाहते हैं शिशुर कुमार घोष ने एक उत्तर दिया उन्होंने कहा कि कम से कम पूरे भारत में एक इमानदार भारती है तो रहने दीजे और उसके बाद वो अपना पत्र जो देशी भाषा के लिए था रात और रात उन्होंने अंग्रेजी में किया और इस तरह अमरित बाजार पत्री का बच सका केवल यही नहीं आवपनवेशिक प्रसाशन ने तमाम ऐसे अख़बारों को जैसे गोरफपूर का ग्यान शक्ति उसको पैसा दे करके उसके संपादकी कॉलम में ठहरो नाम का एक लेक छपवाया और वो गांधी जी के विरुद गांधी जी के आंदोलनों में लोग शामिल नहों इसके लिए दस दस हजार प्रतियां बाटे गए लेकिन इसके बावजूद तमाम ऐसे अख़बार रहे जिनोंने यह बात नहीं मानी उन्हें खत्म हो जाना स्विकार किया किन्तु भारत की समाज की चिंता भारत की स्वतंतरता के लिए लेखन भारती और स्वा के जागरण के लिए लेखन लगातार करते रहे तो ये पूरा जो समय है 1907 से 1935 तक ता तो आप ये देखेंगे कि इसमें तमाम तरह की आवाजे हैं इसमें विद्यार्थियों की भी आवाजे हैं इसमें ऐसे लोग भी हैं जो सीधे तोर पर राश्ट्री आंदोलन से नहीं जुड़े हैं किसी अन्य आंदोलनों के साथ हैं लेकिन फिर भी वो अपनी आवाज उनकी आवाज जाकर राश्ट्री आंदोलन में एकम एक हो जा रही है तो 1907 से 1935 भारत के द्वारा या भारतियों के द्वारा जो अवपनिवेशिक प्रशासन है उसमें प्रतिरोध को समझने के लिए महत्वपूर्ण है और इस प्रतिरोध को दबाने के लिए औपनिवेशिक प्रशासन द्वारा जो किया जा रहा है वह भी महत्वपूर्ण है और इन दोनों के साथ आप अभिविक्त की स्वतंतरता की लड़ाई और राज्य के द्वारा अभिविक्त की स्वतंतरता को रोकने और दबाने के लिए जो जो हतगंडे अपनाया जा सकते हैं उसको आप साफ साफ देख सकते हैं और महसूस कर सकते हैं नरेंद जी की इस बात से ये बिलकुल असपष्ट है कि अविवेक्त की सुतंतरता और राज जी का रिस्ता जो हमें इतिहास में मिलता है उसके संबंद वड़े नाजुक रहे हैं जब अविवेक्त की सुतंतरता और नरेंद जी की किताब लगभग तीन सो पेजों में फैली हुई किताब है और इसके प्रतेक अध्याएं अपने आप में बहुत दिल्चस्प हैं एक इतिहास कार के तौर पर मैं एक राजनी विग्जान के विग्जान बिद्यार्थी के तौर पर जो मैं इस किताब को पढ़ रहा था तो उसमें एक इतिहासकार की जलक तो दिखती ही है साहितिक और छेत्रिय जो समझ है वो समझ भी पूरी तरह से उस किताब में निकल करके आती है और अभिवेक्तिकी सुतंतता, कंस्टिशनल राइट और राज्य अपने आप में किस तरह से एक दूसरे से अपने आपको जोड़ता है और एक दूसरे से अपने आपके नाते को तोड़ता है इन सब सारी प्रक्रियाओं का उसमें एतिहासिक बिसलेसन उस किताब में है नदेन जी जब मैं एक पाठक के तौर पर जब मैं आपकी किताब पढ़ रहा था अध्याय दो के सिर्सक को लेकर के मुझे एक विरोधा भाज देखने को मिला उस अध्याय का सिर्सक है क्रांतिकारी गाधिवादी दर्शन साहित और प्रतिबंद जहां तक राष्टी आंदोलन का सवाल है क्रांतिकारी गत्विधियां और गांधिवादी गत्विधियां ये दोनों एक दूसरे से बेहत अलादा हैं क्रांतिकारी गत्विधियों का काम करने का तरीका गांधिवादी गत्विधियों का काम करने का तरीका में एक बहुत पड़ा एक दूसरे के बहुत ही विपरीत हैं ये ऐसे में दो विपरीत धाराओं को आपने एक अध्याय में सामिल किया है इसका में इस अध्याय में सामिल करने का आपका मुख्य उद्देश प्रांजल जी भारती इतिहास को इतिहास के विद्यार्थियों ने जिस तरह समझा है और खास कर स्वतंत्रता के बाद जिस तरह का इतिहास लेखन हुआ है उसमें जादातर किताबों में हमको एक खास तरह के इतिहास को पढ़नी के लिए और उस तरह की समझ विक्सित करने का प्रयास किया है खास कर हमको यह समझाया जाता है कि भारती स्वतंत्रता संगर्ष 1857 सिर्श चुरू हुआ 1885 में कांग्रेश बनी 1905 में स्वदेशी और बंग बंग हुआ 1920 में गांधी जी का असायोग हुआ सविने अवग्या 1930 में हुई और 1942 में भारत छोड़ू आंदोलन हुआ और देश आजा दो ये एक रीखी इतिहास बार-बार हमको समझाने के कोशिश की गई और इसके मूल में जो मानस काम कर रहा था वहया काम कर रहा था कि भारत का स्वतंत्रता संगर्ष केवल गांधी और गांधी के जुड़े हुए जो आंदोलन है उसके जरिये प्राप्त हुआ यह भी मानस है यह भी मानस तयार करने के लिए हुआ कि 1947 के बाद जो कुछ भी 1947 के पहले हुआ हुआ उसका राजनैतिक लाब कैसे लिया जा सके इतिहास के विद्यार्थी ने यह तै किया अपनी पुस्तकों के माध्यम से कि उसका राजनैतिक लाब लंबे समय तक भारत की राजनीती में लिया जा सके यह बहुत विचार पूरवक्त मैंने किया है क्योंकि क्या आप गाधी को क्रांतिकारी नहीं समझते हैं गाधी स्वयम में क्रांतिकारी है क्रांतिकारी शब्द हिंसात्मक क्रांति के लिए रूड हो गया है लेकिन जब आप पूरे सुतंतता आंदोलन को उस एक रीखी मानस से या एक रीखी इतिहास के समझ से आप अलग हटके आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो क्रांतिकारी अपनी तरह से काम कर रहे हैं जिने हम हिसात्मक क्रांतिकारी कहते हैं खासकर 1920 के बहले के क्रांतिकारी और 1920 के बाद के क्रांतिकारी कई पुस्तकों में जान बूच करके इस बात को बहुत मजबूती से उठाया गया है कि 1920 के पहले के क्रांतिकारी की भारत कैसा आगे हो इसकी समझ नहीं थी या भारत की स्वतंतरता की माइने क्या है इसकी समझ नहीं थी वास्तों में वो लोग 1920 के बाद के क्रांतिकारीों में यह समझ थी यह दिखाने के लिए 1917 की रूसी क्रांतिक के बाद जो बदला हो रहे हैं उसको स्टेबलिश करना और उसके बाद भगत सिंग के रूप में एक आइकन खड़ा करना यह उनकी राजनीती का हिस्सा था जो इतिहास की पुस्तकों में हमें स्टेबलिश करते हुए मिलता है जब मैं प्रतिबंधित साहित पे पढ़ रहा था उस समय मैंने सरदार अजीत सिंग को पढ़ा लाला हर्दयाल को पढ़ा, भाई पर्मानंद को पढ़ा, शचीन सान्याल को पढ़ा इन सब को पढ़ने के बाद मैंने यह देखा कि जो पहले के कृरांतिकारी हैं उनमें भी भारत कैसा हो भारत की सवतंतरता किस तरह हो और भारती ये समाज कैसा बने इसकी पूरी की पूरी समझ दे अभी जो काम मैंने सीक्रेट सोसाइटीज के अध्यन का शुरू किया है इस काम के बाद जो नया काम शुरू किया है उसमें भी हम जब सीक्रेट सोसाइटीज के कारे कलापों का अध्यन पाते हैं उनमें जिस तरह की प्रेणा पा रहे हैं और वो जिस तरह के भारत का निर्मार करना चाह रहे हैं, उसमें भी यह देखने को मिलता है कि वह बाद के करांतिकारियों से या गांधी वादी समझ जो है भारत के बनने की उस तरह के भारत के निर्मार से अलग उनकी समझ नहीं है. वह भी एक ऐसे भारत का निर्मार करना चाहते हैं जो भारती संस्कृती और परमपरा से जुड़ी हुई हो, वो कटी हुई नहों और यह जो भारती संस्कृती और परमपरा से जुड़ाव है यह उनको वह भूमी देता था जिस पर वह अपने आंदोलन को रख कर आगे तो जो ये क्रांतिकारी हैं चाहे वो पहली पीडी के जिने कहा जा रहा है या दूसरी पीडी के मैं इनको दोनों को अलग नहीं करता क्योंकि वही चंद्शेखर आजाद की एक बड़ी महतपूर्ण चित्थी है जिसमें वो कहते हैं लिखते हैं कि मैं ये धोती और ये सामान एक निश्चित कांग्रेसी कारिकरता को जो जेल में बंद है उसको देने के लिए रखाया हूँ चंदर शेखर आजाद करांतिकारी धोती और सामान कांग्रेसी कारिकरता के लिए जो जेल में बंद है वो देते हैं आप शुरू से देखिए मैं गांधिवादी आंदलोनों की बात नहीं कर रहा हूँ कि वो लोग कितने करांतिकारी कारियों के साथ जुड़े थे मैं अभी ये बात कर रहा हूँ कि करांतिकारी कितना गांधिवादी कारिकरमों में जुड़े हुए थे और ये तमाम क्रांतिकारी आप शुरू से देखेंगे कांग्रेस के कारिक्रमों में न केवल भाग ले रहे हैं बलकि कांग्रेस द्वारा दिये गए कारिक्रमों के लिए लड़ रहे हैं लाला लाजपत रहे हैं जो कांग्रेस में थे उनकी हत्या का विरोध करने के लिए सॉंडर्स को मारा जा रहा है तो क्रांतिकारी और गांधी वादी को दोनों आंदोलोनों को अलग अलग करके पढ़ना भारती इतिहास की समझ में और सुतंतरता आंदोलन की समझ में और एक साथ समझ में पाने के लिए खुद समझने के लिए और और अरुल तक ले जाने के लिए इसको मैंने एक ही जगर रखा है और मुझे विश्वास है कि जब मेरा काम सीक्रेट सोसाइटीज वाला खतम होगा तो मैं गांधी वादी लोग जो गांधी के इर्द गिर्द लोग हैं उनके किस तरह से भारती करांतिकारियों के साथ संबंद हैं और करांतिकारियों के किस तरह गहरे संबंद कांग्रेसी लो करने में सफल साथ हूंगा तब मैं शायद देख पाऊं अभी मेरा काम खतम नहीं हुआ है शायद देख पाए कि यह कहांचे कहीं थे ही नहीं